What if I say on golf course extension road एक ऐसा commercial project जो ऑलरेडी सुपर स्ट्रक्चर तक रेडी हो चुका है। चार एकड़ में तीन टावर्स हैं, जिसमें से जो टावर ए और बी है अभी अवेलेबल है सेल के लिए। उसके अंदर आपको क्या क्या अपॉर्चुनिटी है, फूड कोर्ट है, रिटेल शॉप्स है, कार शोरूम्स है, सब कुछ आपको इसके अंदर एज अ इन्वेस्टमेंट ऑप्शन मिल रहा है। तो इसको क्यों खरीदना चाहिए, उसके पीछे तीन रीज़न है। पहला तो है कि एश्योर्ड रेंटल आपको मिल रहा है, दूसरा ये है कि आपको डे वन से यहाँ पे ब्रांड्स आ रखे हैं तो आपको रेंटल्स भी स्टार्ट हो जा रहा है, और साथ ही साथ मार्केट से 25 से 30 परसेंट के रेट पे आपको ये चीज़ मिल रही है। पूरी डिटेल्स आपको मैं समझाने वाला हूँ, आसपास की विजिनिटी आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ, तो इस वीडियो को देखते हैं आगे तक। Here we go. हाय नमस्कार, welcome to my YouTube channel. I am Deepak Kumar. Golf course extension road पे ये ऐसा नहीं है कि ये पहला कोई Commercial project आ रहा है। ऑलरेडी यहाँ पे पहले से ही बहुत से Commercial प्रोजेक्ट्स हैं, जिसमें से आधे से ज़्यादा फ्लॉप हैं और कुछ बहुत ही अच्छे हिट है। A I P L Joy Street की अगर मैं बात करूँ, जो कि बहुत अच्छा लीज आउट हो रखा है। एम थ्री एम अर्बाना की बात करूँ, जहाँ पे बहुत सारे ब्रांड्स आ रखे हैं। ए I P L के ही एक आध और भी जो प्रोजेक्ट्स हैं जहां पे आज से ही बहुत से ब्रांड्स आने स्टार्ट हो चुके हैं। और एम थ्री एम I F C जो मेन रोड की बिल्डिंग है, जहां पे सारी की सारी रिटेल ऑलरेडी लीज्ड आउट हो चुकी है। तो कुछ उसी तरीके से ये प्रोजेक्ट है जहां पे आपको टावर ए में ग्राउंड और फर्स्ट फ्लोर पे रिटेल मिलता है और ऊपर में आपको मल्टी लेवल कार पार्किंग है second, third and fourth floor पे, और फिफ्थ से लेकर सेवनटीन फ्लोर पे office spaces हैं। बाकी रिटेल वालों के लिए माइनस वन और माइनस टू यानी दो बेसमेंट पार्किंग आपको रिटेल वालों के लिए मिलता है टावर ए में। वही टावर बी जो 24 मीटर रोड के उस साइड में पड़ता है, उसमें आपको ग्राउंड फर्स्ट और सेकंड रिटेल है, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ फ्लोर जो है आपका ये office space है और बेसमेंट में उसके अंदर पार्किंग है। तो पांच लेवल का वो है। और साथ ही साथ टावर सी जो है वो एक छोटा सा पैच है 24 मीटर रोड के आपके लेफ्ट हैंड साइड में, वहाँ पे पूरा का पूरा जो वो बिल्डिंग है वो एज अ स्टैंड अलोन है, ground first and second, and that has been leased out with the Starbucks. पूरे इंडिया में सिर्फ और सिर्फ पंजाब में ही एक ऐसा लोकेशन है जहाँ पे आपको स्टारबक्स जो है उसको ड्राइव थ्रू मिला हुआ है। उसके बाद सिर्फ और सिर्फ ये एक ऐसी लोकेशन होगी स्टारबक्स को जहां ड्राइव थ्रू मिल रहा है। तो कुछ ऐस तो कुछ ऐसी मंशा के साथ ये शानदार प्रोजेक्ट बनकर आ रहा है। टावर ए का ऑलरेडी सुपर स्ट्रक्चर रेडी हो चुका है, ग्लास फसाड स्टार्ट हो चुका है लगना, बहुत ही जल्दी यहाँ लिफ्ट इंस्टॉल हो जाएगा और ओसी भी अप्लाई हो जाएगा। और साथ ही साथ आपको एक साल के अंदर अंदर पोजीशन ऑफर मिल जाएगा। वही टावर बी को बनने में अभी दो साल लगेंगे, टावर सी को भी तकरीबन वही डेढ़ से दो साल लगेंगे। तो अभी रेडी प्रोडक्ट में अगर आपको मैं बोलूँ तो टावर ए है और इसके अंदर में आपको दो से तीन अलग-अलग इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस हैं। पहला इन्वेस्टमेंट ऑप्शन है आपको कार शोरूम, अगर आप मेन रोड पे कुछ दुकानें लेना चाहते हैं तो आपको वो मिल जाता है। उसके अलावा बैक एंड साइड से जो रोड है और पीछे जो रेसिडेंशियल्स है उधर से कनेक्टेड होने के लिए उन्होंने जो रोड के तरफ से जो एंट्री दी है तो आपको वहाँ पे फूड कोर्ट और गेमिंग जोन मिलता है as an investment option ground और फर्स्ट पे। साथ ही साथ अगर आपको फूड कोर्ट में इन्वेस्टमेंट करना है तो टावर बी के सेकेंड फ्लोर पे भी फूड कोर्ट एंड रेस्टोरेंट्स हैं, उसमें भी आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। छोटी-छोटी दुकानें टावर बी में ग्राउंड और फर्स्ट पे भी अवेलेबल है, जहाँ पे इन्वेस्टमेंट आपकी स्टार्ट हो जाती है फूड कोर्ट की तकरीबन 45-50 लाख से और नीचे में तकरीबन 70-80 लाख 90 लाख से इन्वेस्टमेंट स्टार्ट हो जाती है। टावर ए में 500, 1000, 1500 इस तरह की दुकानें हैं, तो आपकी इन्वेस्टमेंट इसके अंदर अगर ग्राउंड फ्लोर पर आप देख रहे हैं तो सवा डेढ़ करोड़ के आसपास से स्टार्ट हो जाती है। ऊपर के फ्लोर पे, फर्स्ट फ्लोर पे आपको तकरीबन 70 लाख, 75 लाख के आसपास में आपको दुकानें मिल जाती है आपके इन्वेस्टमेंट के बेसिस पे। अब इसको खरीदना क्यों चाहिए? खरीदने के पीछे तीन रीज़न है। पहला रीज़न तो ये है कि इसके अंदर आपको बहुत अच्छा एश्योर्ड रेंटल मिल रहा है। नॉर्मली क्या होता है, जब सुपर स्ट्रक्चर तक बिल्डिंग हो जाती है तो बिल्डर वहाँ एश्योर्ड रेंटल देना बंद करता है, जबकि आपको प्रॉपर यहाँ एश्योर्ड रेंटल पूरे एक साल का इसके अंदर मिल रहा है। टावर बी में अगर आप लेते हैं तो आपको उसके अंदर दो साल का एश्योर्ड रेंटल मिलेगा। लो साइन है ब्रांड्स के, वो भी आपको दिखाएंगे कि इस तरह के ब्रांड्स ऑलरेडी यहाँ इंटरेस्टेड हैं। इतना ही नहीं, मार्केट में अगर आप extension road पे कहीं पे भी आप चले जाओ, यहीं से मुश्किल से एक किलोमीटर आगे जाने पे पारस का एक commercial project है, वहाँ पे ऑनगोइंग जो प्राइस है मेन रोड की तकरीबन वही 58 टू 60,000, 65,000 के आसपास है। इंटरनल फेसिंग जो दुकानें हैं तकरीबन 50 के आसपास पे मिलती हैं और यहाँ पे आपको तकरीबन में 25 से 30% के डिस्काउंटेड प्राइस में आपको उससे better location just close to the main road आपको दे रहा हूँ। इसके आसपास की विजिनिटी में जो हाई एंड रेसिडेंशियल्स हैं, जैसे कि पायनियर अराया हो गया, आपको पायनियर पार्क हो गया, यहीं से थोड़ी सी दूरी में आपको महिंद्रा लुमिने, कॉन्सेंट हाइंस, एलिवेट जैसे लग्जरी प्रोजेक्ट आपको मिलते हैं। आईरियो का भी प्रोजेक्ट नियर बाई ही है। आसपास से बहुत से और भी कमर्शियल और रेसिडेंशियल्स हैं। आपको स्मार्ट वर्ल्ड का जो ऑर्चर्ड था यहाँ से वो काफ़ी नज़दीक वो भी पड़ता है। सो विजिनिटी में अच्छी खासी रेसिडेंशियल है और कमर्शियल के नाम पे यहाँ पे कुछ ही कमर्शियल ऐसे हैं जो रेडी हैं और आने वाले टाइम में और भी रेडी होंगे, बट कौन उसको लीज आउट कर पाता है, नहीं कर पाता है, ये सबसे बड़ा एक डाउट होता है। तो स्प्लेंडर के साथ यही एक प्लस पॉइंट है कि इनके साथ ऑलरेडी बहुत से ब्रांड आज से ही एसोसिएटेड रहते हैं। जो टावर ए के लिए जो एसोसिएटेड ब्रांड्स है, मैं आपको लेकर चलता हूँ, दिखाता हूँ कौन कौन से वो ब्रांड है। तो अंदर चलते हैं, देखते हैं वो ब्रांड्स की सारी लिस्ट। सो, जो ब्रांड्स की मैं बात कर रहा था, so these are the brands which are already associated from now. आप बात करो Samsung, Adidas, Gitanjali, US Polo, VIP, Arrow, Kingdom of Grills जो है, जो फूड कोर्ट का एरिया मैं आपको बता रहा था, ऑलरेडी इनके साथ टाई अप हो रखा है। बाटा ने भी बहुत बड़ा एरिया का इनके पास एल दे रखा है, प्यूमा हो गया। So these are the few brands जिन्होंने आज से यहाँ पे एल दे रखा है। तो आप खुद में समझ सकते हो सुपर स्ट्रक्चर तक में आपको कितने अच्छे अच्छे ब्रांड्स मिलने वाले हैं। इवन टावर बी में एक बहुत बड़ा ब्रांड है, उसने पूरा का पूरा ग्राउंड ऑफ फर्स्ट फ्लोर भी इनको ऑफर दिया हुआ है पूरा का पूरा लीज पे। सो, ये जो लोकेशन है टावर बी और सी की, थोड़ी सी मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। अंदर की ओर हम लोग चलते हैं। जैसा आप देख रहे हो यही है ये सारे रिटेल ऑप्शन और थोड़ी सी दूरी में आपको फूड कोर्ट का एरिया हो जाता है। इसके इस साइड में अगर मैं आपको दिखाऊं, सो ये जो एरिया है यहाँ पे आपको टावर सी आना है और पीछे साइड में जो आपको दिख रहा है these are the Pioneer Araya, Pioneer Presidia, Pioneer Park, वो सारे रेसिडेंशियल्स आपको दिख रहे होंगे। सो ये 24 मीटर रोड डायरेक्ट रोड से आ रहा है जो कि टावर सी को उस साइड में बाइफर्केट कर रहा है और यही रोड सीधा आगे हेरिटेज स्कूल और इंदिरा गांधी आई हॉस्पिटल की ओर जाएगा। So this is the location which I was talking about. ये हो गया आपका पूरा फूड कोर्ट और गेमिंग जोन। इस साइड से होते हुए थोड़ा सा आगे की ओर जिधर से अभी मैं आया, इधर में आपको गेमिंग जोन का कुछ एरिया हो जाता है और ये कंप्लीट फूड कोर्ट। और ये पीछे से ये 12 मीटर रोड जो आप देख रहे हो, ये 12 मीटर रोड है, यहाँ से भी इसकी एंट्री होगी क्योंकि ठीक इसके अपोजिट साइड में जो लैंड पैच है वो आपको इस साइड में पड़ता है और यहाँ पे ही आपका टावर बी आने वाला है। इसके बैक में आप देख रहे हो ये इंदिरा गांधी आई हॉस्पिटल है जो कि काफ़ी फेमस हॉस्पिटल है, तो exclusive for the eye doctors. यहाँ पे काफ़ी बड़े-बड़े अच्छे-अच्छे डॉक्टर्स आते हैं। तो आसपास की विजिनिटी में आपको काफ़ी हाई एंड रेसिडेंशियल और इस तरह के चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं। और मेन extension road से मुश्किल से 300-400 मीटर अंदर में अगर आपको ऐसा कोई Commercial प्रोजेक्ट मिले इतने amenities के साथ, जहां ब्रांड्स आज से हैं, आपको एश्योर्ड रेंटल अच्छा खासा मिल रहा है, रेंटल्स आज से ही स्टार्ट हो गई हैं। So definitely it is a very good buy, it is a must buy. So definitely at the end अगर मैं इस प्रोडक्ट की रिव्यू करूं तो 5 में 4 या 4.25 अगर मैं दूंगा तो आप भी बोलोगे कि गलत नहीं है ड्यू टू इट्स लोकेशन और जो प्राइसिंग और सारा कुछ आपको इसके अंदर मिल रहा है। और इसके अंदर कुछ जो दुकानें टावर बी में अभी भी अवेलेबल है, टावर ए अभी इन्होंने ओपन किया है तो इसमें अभी ठीक-ठाक इन्वेंट्री है, बट प्राइसेस बहुत ही तेज़ी से इसकी भी रिवाइज हो जाएगी। सो आई विल डेफिनेटली से कि अगर आप इसमें डिले करते तो शायद हो सकता है अपने चॉइस के अनुसार आपको चीज़ ना मिले या हो सकता है कि एस्केलेटेड प्राइस में आपको मिले। तो आप इसको बिल्कुल भी अपॉर्चुनिटी को मिस ना करें। फर्दर इसकी सारी डिटेल्स मैं आपको दूंगा जब आप मुझे कॉल करेंगे। इसका पीडीएफ, इसके पूरे floor plan, everything I will be sharing with you, as well as इसमें क्या-क्या स्कीम्स आपको मिल जाते हैं आज के डेट में वो भी मैं आपको बताऊंगा। आज इसमें बुक करते हैं तो सारे स्कीम्स अवेल कर पाएंगे, अगर रुक कर करेंगे तो हो सकता है उनमें से कुछ स्कीम्स जो है वो माइनस हो जाए। So that's why I say don't delay, call me out. ये जो नंबर आपको वीडियो स्क्रीन पर दिख रहा है उस पर आप मुझे कॉल करें। This was all for today. Extension road पे एक शानदार इन्वेस्टमेंट, वो भी ऐसे लोकेशन पे जहां पे लोग ड्रीम आउट करते हैं इन्वेस्टमेंट करने को, और वहां पे आपको 60-70 लैक्स ऑनवर्ड्स इन्वेस्टमेंट मिल जा रही है, तो और क्या चाहिए।
So this was all for today. Thanks a lot for your valuable time. Have a great day ahead.